Voltage divider resistor बहुत लोगों ने सुना है, पर प्रैक्टिकल आज तक किसी ने नहीं देखा, और अगर किसी ने प्रैक्टिकल देखा है तो उसने किया नहीं होगा। तो दोस्तों ये प्रैक्टिकल बहुत ही ईजी है। इस video में मैं आपको voltage divider resistor कैसे काम करता है बहुत ही ईजी तरीके से बताने वाला हूँ, जिसको आप अपने मोबाइल में भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा और जिसने भी अपने इंस्टिट्यूट में ये voltage divider resistor नहीं देखा तो मुझे लगता है उसके साथ स्कैम हो रहा है। तो चलिए इसके रजिस्टर के साथ एक voltage divider circuit कैसे बनाए और तीन वोल्ट कैसे निकाले पाँच वोल्ट में, अगर आपको ये देखना है तो video देखिए, क्योंकि मैं इसमें आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। हो सकता है आपने अपने इंस्टिट्यूट में ये पढ़ा हो पर प्रैक्टिकल नहीं किया, हो सकता है आपने इंस्टिट्यूट में ये पढ़ा ही ना हो, और हो सकता है आपने सिर्फ पढ़ा पढ़ा हो पर आज तक प्रैक्टिकल ना देखा हो। पर दोस्तों जिसने भी प्रैक्टिकल नहीं देखा है ये video उसके लिए है, जिसने नहीं देखा है ये video को स्किप कर सकता है। सो दोस्तों उसके लिए हमें रिक्वायर्ड है, एक मेरे पास एक रजिस्टर है खाली और ये है सौ ओम्स का। तो सबसे पहले जानते हैं, और मैं इनपुट voltage दे रहा हूँ पाँच, तो हम देखेंगे कि दूसरा रजिस्टर हमें कितना रिक्वायर होगा तीन वोल्ट निकालने के लिए। सो सबसे पहले हम voltage divider का जो लॉ है, जो फॉर्मूला है, वो हम अप्लाई करेंगे। तो आप नोटिस कीजिए, मैंने यहाँ पर पाँच वोल्ट इनपुट दिए हैं, और यहाँ पर मैंने, अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर मैंने सौ ओम्स का, सौ ओम्स का रजिस्टर इनपुट किया है, और अब मेरे पास ओम्स के ही रजिस्टर हैं, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि मुझे तीन वोल्ट निकालने हैं तो मुझे आर टू जो है, जो मुझे ग्राउंड के साथ लगता है, वो मुझे कैसा लगाना पड़ेगा। तो नोटिस कीजिए, डेढ़ सौ ओम्स, डेढ़ सौ ओम्स का रजिस्टर मुझे यहाँ पर लगाना पड़ेगा अगर मुझे तीन वोल्ट निकालने हैं। और आप नोटिस कीजिए, जो आर वन है वो मेरा इनपुट के साथ लगेगा, और जो are to है वो मेरा आउटपुट के साथ लगेगा ग्राउंड, मतलब वो मेरा बैटरी के माइनस के साथ होना चाहिए, और आर वन मेरे बैटरी के प्लस के साथ होना चाहिए, और उसके बीच में मेरा ये output voltage निकलेगा। तो इस video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि चैनल में आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मुझे तीन चीज़ों की ज़रूरत है। एक बियर बोर्ड, ताकि मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊं, ठीक है। दूसरा मल्टीमीटर ओम्स मोड पे मैंने यहाँ पर रख दिया है, और तीसरा अब मैंने यहाँ पर दो रजिस्टर ये ले लिए हैं। तो एक रजिस्टर मेरा सौ ओम्स का है, आइए मैं इसको चेक करा देता हूँ। अब मैं इस रजिस्टर को चेक करूंगा, और ये रजिस्टर है मेरा, आप नोटिस कीजिए 99 ओम्स, मतलब 100 ओम्स का। और अब मैं इस रजिस्टर को चेक करूंगा और इस रजिस्टर की मैं वैल्यू चेक करूंगा और ये ओम्स में देखूंगा तो ये है डेढ़ सौ ओम्स का। तो आइए अब बियर बोर्ड में किस तरह से इस रजिस्टर को लगाए। तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले इस रजिस्टर को दोनों एक सिरे को ज्वाइंट कर लेना है, मतलब आपको इसको मिला लेना है। तो आइए इसको मिला लेते हैं ताकि हम इससे output voltage निकाल सकें। तो देखिए ये आप नॉर्मल और एसएमडी दोनों में कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल नॉर्मल में आपको एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे क्या किया है, हमने यहाँ पर रजिस्टर ले लिए हैं और रजिस्टर के दोनों एक सिरे, कोई से भी एक सिरे, क्योंकि इसमें पोलरिटी नहीं होती है, प्लस माइनस नहीं होता है, हमने इसको मिला लिया है। अब ये मेरा इसमें मेरा जो 100 ओम्स का रजिस्टर है वो मेरा आपका R1 होगा और जो 150 ओम्स का रजिस्टर है वो मेरा R2 होगा। तो ये मेरा 150 ओम्स का है और ये मेरा 100 ओम्स का है। तो मैं यहाँ पर इन दूंगा और यहाँ से मैं ग्राउंड लूंगा। तो यहाँ से मैं इन दूंगा, यहाँ मैं ग्राउंड दूंगा और यहाँ पर मैं आउटपुट निकालूंगा 3 voltage. तो नोटिस कीजिए, देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर रजिस्टर लगा लिया है, आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको अगर रजिस्टर को दिखाऊं तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक रजिस्टर को यहाँ और एक रजिस्टर को यहाँ लगाया है। सो मतलब यहाँ पर मैं अगर बात करूँ तो एक में मैं इनपुट दूंगा और एक में मैं माइनस मतलब अपना प्लस और एक माइनस, और यहाँ पर मैं अपने 3 वोल्ट निकालूंगा। सो मैं 5 वोल्ट दूंगा। तो सबसे पहले नोटिस कीजिए, मैंने यहाँ पर मल्टीमीटर यूज़ कर रहा हूँ। देखिए आप, देखिए तो मैं मल्टीमीटर यूज़ कर रहा हूँ, आप तो मल्टीमीटर दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। और सबसे पहले मैं इसमें इनपुट और आउटपुट का voltage देता हूँ और मैं दिखाता हूँ कि मैंने 5 voltage लिए हैं और ये मैं चार्जर से ले रहा हूँ। देखिए तो मैंने यहाँ पर चार्जर लगा दिया है और अब मैं यहीं पर चेक करूँगा। ये देखिए मल्टीमीटर देखिए, एक मेरा प्लस है और एक मेरा माइनस है। तो नोटिस कीजिए, देखिए मुझे 5 वोल्ट मिल रहे हैं और मैंने अभी इसे प्लस माइनस पर रखा है, मतलब जो मैं इनपुट दे रहा हूँ वो 5 वोल्ट का दे रहा हूँ, ठीक है। अब मैं एक सिरा प्लस में रखूँगा, अब देखूंगा कि मेरा ये वाला सिरा जो यहाँ पर मेरा जा रहा है, नोटिस कीजिएगा, क्योंकि यही प्रैक्टिकल है कि किस तरीके से हम Divider Resistor से 3 वोल्ट निकालते हैं। तो देखिए फॉर्मूला अटेंड करेगा। अब यही सिरा यहाँ पे जो ये दोनों का मिलके इधर जा रहा है तो इसमें रखूँगा। तो नोटिस कीजिए, देखिए 3 वोल्ट मिल रहे हैं मुझे, नोटिस कीजिए, देखिए 3 वोल्ट मिल रहे हैं। तो देखिए यही है Divider Resistor का लॉ, इस तरीके से काम करता है। और आप देखिए तो एक सिरा मैंने प्लस और एक सिरा मैंने यहाँ रखा हुआ है, तो मुझे 3 वोल्ट मिल रहे हैं। अगर इसको मैं माइनस में रखूँगा तो मुझे यहाँ पर ये देखिए माइनस टू, देखिए इस तरह के voltage मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे उल्टा है 2 voltage. तो माइनस पे नहीं रखना है, प्लस पे रखना है, क्योंकि ये प्लस voltage है। ये देखिए 3 voltage मिल रहा है, मतलब एक, एक तरीके से जो मुझे इसका बीच का voltage मिल रहा है, ये देखिए मैं इसके बीच में लगा रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे 3 voltage मिल रहे हैं। देखिए मैंने बीच में लगाया हुआ है तो मुझे 3 voltage मिल रहे हैं। आई होप कि आप समझ गए होंगे कि हम दो रजिस्टर से किस तरह से Divider Resistor, दो रजिस्टर से किस तरह से Divider Resistor बनाकर एक सेंस voltage निकाल सकते हैं। सो सेंस voltage निकाल लिए तो हम कहीं पर भी जो आईसी की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से सेंस voltage डाल सकते हैं और हम आईसी को बेवकूफ़ बना सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। अब बेवकूफ़ कैसे बनाना है आईसी को, तो ये सीखने के लिए मोबाइल रिपेयरिंग का कोर्स अटेंड कीजिए और asiatelecom में कॉल कीजिए। Thank you very much.